Hello friends, welcome to online Adda for study one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आप सभी को पता है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा और अन्य भर्तियों को लेकर जो भी अपडेट होती है एक ही वीडियो के अंदर आप सभी को प्रोवाइड कर दी जाती है, जिसके अंदर आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों इरशाद अली जी के एक ऑर्डर के बारे में, एक केस के बारे में, जिन्होंने दोस्तों B.Ed के ऊपर पहले से एक ऑर्डर कर चुके हैं। मैं आप सभी को एक चीज़ और बताना चाहूँगा दोस्तों, कई बार आप सभी को मैंने बताया था जब सुनवाई समाप्त की वीडियो के अंदर मैं आप सभी के सामने काफ़ी चीज़ें लेकर के आता था, तो वहाँ पर दोस्तों उन्होंने साफ साफ कई बार ये बात कही थी कि भाई एनसीटीई ने इस, इसको जो है पब्लिश कर दिया, एनसीटीई की तरफ से B.Ed को लाया गया है। उन्होंने एक बार ये भी बोला था कि सुप्रीम कोर्ट पर ऑलरेडी इस पर बहस हो चुकी है। मतलब कई बार ये चीज़ें बोली गई, लेकिन उसके बावजूद भी शिक्षा मित्रों के वकीलों की तरफ से दोस्तों B.Ed को टारगेट किया गया। तो इसमें मैं काफ़ी चीज़ें आप सभी को बताने वाला हूँ, एक ऑर्डर आप सभी को दिखाने वाला हूँ। साथ में टीजीटी के पुनर्मूल्यांकन करवाने के लिए चयन बोर्ड का घेराव किया जाएगा और साथ में अभ्यर्थियों ने हाईकोर्ट में याचिका भी दाखिल कर दी इस मैटर को लेकर। और दूसरी तरफ अगर बात करूँ एलटी के रिजल्ट को लेकर, उम्मीदें कम हो गई हैं। क्यों हो गई हैं? इसलिए हुई हैं दोस्तों अनशन के लिए कहीं ना कहीं जो है परमिशन नहीं मिली है, और जब परमिशन नहीं मिलेगी तो आप सभी को बताएं कि आयोग की तरफ से रिजल्ट तो जारी नहीं किया जाएगा, क्योंकि उनको आदत सी हो गई है। साथ में हम बात करेंगे 41,520 सिपाही भर्ती को लेकर, जहां पर दोस्तों यहां पूछा गया रिक्त पदों पर कैरी फॉरवर्ड पर जवाब मांगा गया कोर्ट की तरफ से। सारी चीज़ें हम कवर करने वाले हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आप सभी को लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे उनहत्तर हज़ार को लेकर, जैसा कि हमेशा करते आए हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि पिछले कई दिनों से दोस्तों जो है सुनवाई चल रही है, लगातार तीन सुनवाई आप सभी को देखने के लिए मिली शिक्षा मित्रों की तरफ से। अब तक चार सुनवाई हुई हैं, जिसके अंदर दोस्तों जो मेन टारगेट था वो सिर्फ और सिर्फ इतना ही था, B.Ed को टारगेट करना। और हर एक दोस्तों जो है सुनवाई के अंदर B.Ed को टारगेट किया गया पूरे तरीके से। उपेंद्र मिश्रा जी का जो पूरा सबमिशन है लगभग B.Ed के ऊपर ही दिखाई दिया। क्यों B.Ed के ऊपर आया? जैसा कि आप सभी को पता है कि जो दोस्तों एजी साहब थे या फिर B.Ed की तरफ से जो वकील थे, उनका यहाँ पर साफ साफ कहना था कि B.Ed के स्टूडेंट्स के आ जाने की वजह से यहाँ पर जो है कट ऑफ बढ़ाया गया है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों जो कट ऑफ बढ़ने का रीजन जो रखा गया था, एक पॉइंट रखा था, उनका साफ साफ ये कहना था कि यहाँ नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा हुए, इस वजह से कट ऑफ जो है इंक्रीज हुआ। और भी बहुत सारे पॉइंट रखे थे, लेकिन इसी एक पॉइंट को दोस्तों शिक्षा मित्रों के वकीलों की तरफ से होमवर्क किया गया और कहीं ना कहीं इसी के ऊपर पूरा का पूरा सबमिशन ले लिया गया, क्योंकि वो चाहते हैं कैसे भी करके B.Ed को इनवैलिड करार कर दें कि B.Ed इस भर्ती में वैलिड नहीं है। लेकिन जो कमियां थी दोस्तों वो संशोधन करके पूरी कर दी गई थी, लेकिन उन्हीं संशोधनों को यहाँ पर चैलेंज कर दिया गया, जैसे कि 25वें संशोधन को चैलेंज किया गया। अब 25वें संशोधन को लेकर दोस्तों जो याचिका वो डिटेक्ट तो कर दी गई, लेकिन बहस अभी भी जारी है और कहीं ना कहीं दोस्तों वो उसी पॉइंट को लेकर सारी की सारी सबमिशन कंप्लीट करते जा रहे हैं। आने वाली सुनवाई के अंदर उम्मीद है कि एच एन सिंह साहब जी बोलेंगे, जो कि दोस्तों उनका भी सबमिशन कहीं ना कहीं B.Ed को लेकर ही देखने के लिए मिल सकता है। तो इसी मामले में जैसा कि आप सभी को पता है पंकज कुमार जायसवाल जी और इरशाद अली जी इस केस को सुन रहे हैं।
अब उन्होंने दोस्तों पहले से ही इरशाद अली जी ने सिंगल बेंच के अंदर इस मामले पर बहस कर चुके हैं B.Ed को लेकर। तो यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ तो साफ हो जाती है कि जो दोस्तों बार बार उनकी तरफ से क्वेश्चन किए गए थे, बार बार बीच में टोका गया था, उन, उनकी तरफ से यह भी बताया गया था कि भाई एनसीटीई ने B.Ed को शामिल किया, सरकार ने नहीं किया है। साथ में उन्होंने ये भी कहा था कि इन सभी पॉइंटों को लेकर सुप्रीम कोर्ट में बहस हो चुकी है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों लगातार B.Ed को लेकर बहस करना उनका दोस्तों जो है इस केस को कमजोर बनाता हुआ दिखाई दे रहा है, जैसा कि मैं आप सभी को कह रहा था, क्योंकि अभी सिर्फ और सिर्फ बहस जारी है, क्योंकि अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश की जा रही है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और B.Ed पे बहस करना इनके लिए भारी पड़ सकता है। तो देख लेते हैं कौन सा ऐसा ऑर्डर है जो दोस्तों आप सभी के लिए मैं लेकर के आया हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है ये रिजर्व किया गया दोस्तों चौदह ग्यारह दो हज़ार अठारह को रिजर्व किया गया था, डिलीवर्ड किया गया बाईस दो दो हज़ार उन्नीस को। कोर्ट नंबर ट्वेंटी फोर दोस्तों सर्विस मैटर के काफ़ी अच्छे वकील रह चुके हैं, आप सभी को बताएं, वकील नहीं मैं जज साहब कह रहा हूँ, जज साहब हैं दोस्तों, आप सभी को इरशाद अली जी के बारे में पता होगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ सर्विस सिंगर नंबर बाईस हज़ार चार सौ चौवन दो हज़ार अठारह का दोस्तों मैटर था, डाला गया था ओम प्रकाश त्रिपाठी जी की तरफ से स्टेट ऑफ यूपी की दोस्तों अगेंस्ट यहाँ पे याचिका डाली गई थी। तो ऑनरेबल जस्टिस आप सभी के सामने लिखा हुआ इरशाद अली जी। तो लगभग दोस्तों काफ़ी बड़ा ये ऑर्डर है, नौ से दस पेजेस दोस्तों इसके अंदर आप सभी को देखने के लिए मिलेंगे और सारी की सारी दोस्तों जो इन्फॉर्मेशन इसके अंदर डाल दी गई एनसीटीई को लेकर। लेकिन एक सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है जो दोस्तों इस केस के लिए और साथ में आप सभी को समझाने के लिए काफ़ी होगा, क्योंकि दोस्तों पूरा ऑर्डर मैं आप सभी को बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। सिर्फ और सिर्फ दोस्तों जिसमें साफ साफ कहा गया कि B.Ed को लेकर B.Ed पूरे तरीके से वैलिड है। क्यों वैलिड है दोस्तों, पॉइंट आप सभी देख लीजिए। हालांकि पूरा ऑर्डर ही दोस्तों B.Ed के लिए। तो ये वो पॉइंट है दोस्तों जिसको लेकर मैं बात कर रहा हूँ सत्ताईसवें नंबर का, आप सभी को काफ़ी कुछ दोस्तों इससे क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों काफ़ी कुछ लिखा हुआ है, मैं अपने तरीके से आप सभी को सारी चीज़ें समझा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों पहली लाइन में लिखा हुआ है the full bench of this court as well as the Supreme Court. आप सभी इसी बात को समझ लीजिए कि इस न्यायालय की तरफ से और साथ में मतलब कहने का सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया हुआ है कि इसमें कोई संदेह ही नहीं है कि पूरे देश में अध्यापक स्कूलों की नियुक्ति के लिए आवश्यक योग्यता निर्धारण के लिए सक्षम प्राधिकारी मतलब कि एनसीटीई को यहाँ पर दोस्तों अथॉरिटी पूरी दी गई है। यहाँ लिखा हुआ आप सभी को इसमें कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। For doubt the complete authority of determine the essential qualification appointed of teacher primary school throughout the country, मतलब पूरे देश के लिए दोस्तों जो एनसीटीई का जो भी नोटिफिकेशन रिलीज किया जाता है प्राइमरी टीचर के लिए, उसमें कोई संदेह या कोई डाउट नहीं रहता है, इस बात को लेकर यहाँ लिखा हुआ है। तो इसके अंदर तो कोई संदेह ही नहीं रह गया कि प्राइमरी टीचर के लिए एनसीटीई द्वारा दोस्तों जो B.Ed को एलिजिबल किया गया उसमें कोई दोस्तों परेशानी वाली बात नहीं है, पूरे देश के अंदर है। साथ में एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा, ये स्टेट के ऊपर निर्भर करता है कि वो दोस्तों B.Ed को लागू करते हैं कि नहीं करते हैं। ये पॉइंट भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। अब सरकार यूपी की तरफ से दोस्तों लागू किया गया, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ लोग अदर स्टेट की बात करते हैं, अदर स्टेट में गवर्नमेंट के ऊपर भी ये चीज़ें डिपेंड करती हैं कि भाई एनसीटीई ने संशोधन कर दिया, आप चाहो तो B.Ed को ले लो, अगर आप नहीं लागू करना चाहते B.Ed को तो ना करें, क्योंकि आपके पास में पर्याप्त मात्रा में दोस्तों जो है स्टूडेंट हो सकते हैं, इसलिए आप B.Ed को नहीं लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों कोई डाउट ही नहीं बचता है B.Ed को लेकर। साथ में डेट को लेकर भी यहाँ पर दोस्तों चीज़ें जो क्लियर की गई, यहाँ लिखा है NCTE the notification issued by the NCTE would apply from the date on which the qualification was notified. तो मतलब कहने का दोस्तों जो डेट को लेकर आप सभी परेशान होते रहते हैं, डेट को लेकर भी कोई परेशानी की जरूरत नहीं है दोस्तों। जो एनसीटीई ने, ऐसा नहीं है, मैंने कल परसों भी आप सभी को बताया था जब एनसीटीई की तरफ से एक नोटिफिकेशन निकल करके आया था जहां पे 50% मार्क्स को लेकर दोस्तों जारी किया गया था। अब वो नोटिफिकेशन 26 नवंबर को जारी हुआ था, 26 नवंबर 2019 की बात कर रहा हूँ, लेकिन बैक डेट, बैक डेट में दोस्तों जाकर के उन्होंने उसको लागू कर दिया। तो सेम चीज़ दोस्तों इसके अंदर देखने के लिए मिल रही है। तो इसके अंदर आप सभी को दोस्तों ये सबसे मेन पॉइंट वो 27 में है, जो कि इस बात को भी यहाँ पे क्लियर कर देता है। इसमें साफ साफ ये भी लिख दिया कि भाई स्टेट की तरफ से ऐसा नहीं कि बाद में 6 महीने बाद, 7 महीने बाद, 1 साल बाद नोटिफिकेशन जारी किया जाता है तो उसी दिन से वो संशोधन माना जाएगा। वो संशोधन उस दिन से नहीं माना जाएगा, वो संशोधन उस दिन से मान-, माना जाएगा जिस दिन से योग्यता निर्धारण की गई थी एनसीटीई की तरफ से। अब एनसीटीई ने 28 जून 2018 को योग्यता निर्धारण कर दी गई थी। अब उसके बाद से कोई 2025 में भी अगर अपनी B.Ed को शामिल कर लेता है किसी भी स्टेट के अंदर, तब भी दोस्तों जो है वो संशोधन माना जाएगा 28 जून 2018 सौ। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे जो चीज़ें आप सभी के सामने क्लियर हो जाती हैं कि B.Ed पर बहस करना कहीं ना कहीं 40-45 को अपने लिए परेशानी क्रिएट करने वाली बात है, क्योंकि उनका जो टारगेट है वो सिर्फ और सिर्फ यही है कि B.Ed को इस भर्ती से बाहर कर लो और बाद में जो सरकार का पॉइंट है उसको यहाँ पे नेगेटिव बना दो कि भाई B.Ed के आने से संख्या बढ़ी और संख्या बढ़ने की वजह से उनकी तरफ से कट ऑफ बढ़ाया गया। लेकिन ये जो दोस्तों ऑर्डर है और दोस्तों साथ में इरशाद अली जी की जो बेंच है वो कई बार इस बात को लेकर बीच में टोका टोकी कर चुकी है, लेकिन उपेंद्र मिश्रा जी ऐसा नहीं है, सीनियर एडवोकेट है, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करें B.Ed के खिलाफ हर एक पॉइंट को लाने की। लेकिन कहीं ना कहीं मैं आप सभी को सारी चीज़ें पहले भी बताने की कोशिश कर रहा था कि B.Ed को लेकर दोस्तों आप सभी को परेशान होने की जरूरत नहीं है। हालांकि बहस अंदर चल रही है, बहस चलती रहेगी, उनका काम है, लेकिन जब दोस्तों एंड ऑफ द डे आते आते अगर कट ऑफ पे बहस नहीं होगी तो दोस्तों जो है मुश्किल होने वाला है 40-45 समर्थकों के लिए। बाद में मैं आप सभी के सामने कुछ और पॉइंट दोस्तों इस ऑर्डर के रिगार्डिंग पढ़ के आप सभी को बताऊंगा, क्योंकि अभी तक मैंने दोस्तों कंप्लीटली इसको नहीं पढ़ा है, क्योंकि अभी दोस्तों कुछ समय पहले मुझे मिला था, कल रात को दोस्तों ये ऑर्डर मेरे पास आया था, उसके बाद ही दोस्तों मैं आप सभी के सामने चीज़ें लेकर के आया। अब मैं बात करता हूँ टीजीटी के बारे में। साथ में दोस्तों आप सभी को पता है कि इसको लेकर हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। तो यहाँ पे आप सभी के सामने लिखा है, पुनर्मूल्यांकन को चयन बोर्ड का घेराव करेंगे अभ्यर्थी। पुनर्मूल्यांकन की मांग में उचित कदम न उठाने से नाराज टीजीटी 2016 के अभ्यर्थी शक्ति प्रदर्शन करेंगे। इसके मद्देनजर अभ्यर्थियों को 4 दिसंबर को माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड कार्यालय का घेराव करने का निर्णय लिया है। प्रदेश के विभिन्न जिलों में अभ्यर्थियों के प्रदर्शन को शामिल करने के लिए सोशल मीडिया पर चलो चयन बोर्ड नामक मुहिम शुरू हो गई है। टीजीटी 2016 का रिजल्ट 25 अक्टूबर को घोषित किया गया था। इसमें ओएमआर सीट को एक ही जगह दो टिक करने की सैकड़ों सीटें मूल्यांकन नहीं हुआ। यह गड़बड़ी सामाजिक विषय में ज़्यादातर हुई है और अभ्यर्थियों को बच-, बची हुई सीटों का मूल्यांकन कराना चाहते हैं। इसके लिए पुनर्मूल्यांकन करके रिजल्ट घोषित करने की मांग कर रहे हैं। इसके मद्देनजर कुछ अभ्यर्थियों को हाईकोर्ट में याचिका भी दाखिल की गई है और साथ में प्रदर्शन का नेतृत्व करे अभ्यर्थी शमशेर सिंह का कहना है कि पुनर्मूल्यांकन को लेकर चयन बोर्ड के अध्यक्ष तेरह नवंबर को एक प्रतिनिधि मंडल से मुलाकात कर चुका है। तब अध्यक्ष ने उचित कदम उठाने का आश्वासन दिया था, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं किया गया है। ऐसे में चयन बोर्ड में एकत्र होकर अपनी मांग को लेकर पुरजोर तरीके से आवाज़ बुलंद की जाएगी। ऐसा ही कुछ दोस्तों एलटी गेट के अंदर किया जा रहा था, लेकिन वहां पर अनुमति नहीं मिली है। हम बात करें एलटी गेट को लेकर हिंदी और सामाजिक विज्ञान का, दोस्तों आप सभी को पता है कि परिणाम फंसा हुआ है, अनशन की अनुमति नहीं दी गई है, तो दोस्तों रिजल्ट की भी उम्मीद कहीं ना कहीं कम हो गई, क्योंकि आयोग दोस्तों बिना अनशन के और बिना धरने प्रदर्शन के रिजल्ट तो जारी नहीं करता है। एलटी के शिक्षक भर्ती के तहत हिंदी और सामाजिक विषय के रिजल्ट जारी किया जाने की मांग को लेकर अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सामने अनशन करने के लिए जिला प्रशासन अनुमति मांगी थी, लेकिन प्रशासन ने इनकार कर दिया। वहीं इन दोनों विषयों के रिजल्ट आने की उम्मीद भी अभी दोस्तों कम हो गई है। साथ में रविवार को एक प्रयास करेंगे और साथ में अगर अनुमति नहीं मिलती है तो उच्च अधिकारियों तक रजिस्ट्री से पत्र भेजकर अनशन पर बैठ जाएंगे। हालांकि डेढ़ माह पूर्व अभ्यर्थियों के हुई वार्ता में आयोग ने दोस्तों जो है रिजल्ट को जारी कर दिए थे। उसी चीज़ को लेकर यहाँ बताया गया है कि पंद्रह में से तेरह रिजल्ट आ चुके हैं, लेकिन दो रिजल्ट अभी भी अटके हुए हैं हिंदी और सामाजिक के, जहां पर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा छात्र इस बात को लेकर परेशान हैं, लेकिन अभी भी आयोग की तरफ से कोई भी इसको लेकर तिथि निर्धारित नहीं की गई है। दूसरी तरफ मैं बात करूं 41,520 सिपाही भर्ती को लेकर 2018 की दोस्तों ये भर्ती है। रिक्त पदों को कैरी फॉरवर्ड करने को जवाब तलब किया गया कोर्ट की तरफ से। यहाँ पे लिखा हुआ इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इक्यालीस हजार पाँच सौ बीस सिपाही भर्ती के मामले में रिक्त बचे हुए पदों को नियुक्ति न करने के अगले भर्ती के लिए कैरी फॉरवर्ड करने के खिलाफ दाखिल याचिका पर पुलिस बोर्ड और राज्य सरकार से जवाब मांगा है। अजीत यादव, यूपीएस और दोस्तों अन्य 114 या-, याचिकाकर्ता थे, जिनकी तरफ से न्यायमूर्ति सुधीर अग्रवाल और न्यायमूर्ति राजीव मिश्रा जी की दोस्तों खंडपीठ में याचिका डाली गई थी। याचिका में कहा गया कि 2018 की भर्ती बड़ी संख्या में पद रिक्त रह गए थे। कोई प्रतीक्षा सूची जो है वेटिंग लिस्ट को लेकर यहाँ बात की गई है, बनाए जाने के कारण याचीगण को नियुक्ति नहीं दी गई। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट का हल्फनामा दिया और वह पुलिस विभाग के रिक्त पदों को शीघ्रता से भरेगी। इसके बावजूद बचे हुए पदों पर नियुक्ति करने के बजाय उनको कैरी फॉरवर्ड किया जा रहा है। पुलिस भर्ती बोर्ड ने जनवरी 2018 में 41,520 पद की दोस्तों विज्ञप्ति किए थे। इसमें 23,520 पद दोस्तों नागरिक पुलिस के और 18,000 पद पीएससी के थे। इसके बाद लिखित परीक्षा हुई थी जिसमें 23,520 सिपाही अभ्यर्थियों का मेडिकल कराया गया। इसमें से बीस हज़ार तीन सौ उनचास अभ्यर्थी प्रशिक्षण पर भेजा गया है। नागरिक पुलिस में अब भी बड़ी संख्या पद जो है रिक्त पड़े हुए हैं। उसी बात को लेकर दोस्तों जो है याचिका डाली गई है। इसी प्रकार पीएससी के भी दोस्तों जो है पद खाली पड़े हैं। कुल मिलाकर सात हजार से अधिक दोस्तों पद यहाँ खाली हैं और इसी चीज़ को लेकर लगातार दोस्तों इलाहाबाद खंडपीठ के अंदर अब मांगा गया जवाब, जिसको लेकर दोस्तों अगली सुनवाई में हल्फनामा दाखिल किया जाएगा। तो गाइज ये थी आज की सारी की सारी शिक्षक भर्तियों को लेकर, तमाम भर्तियों को लेकर लेटेस्ट अपडेट। वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आप सभी को लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते हैं। सो गाइस फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, tata bye bye and thank you, thank you for watching this video.